साथियों, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करता हूं कि आप सभी कुशल मंगल होंगे। तो साथियों, आज हम बात करने वाले हैं SSC GD भर्ती 2018 के बारे में। तो दोस्तों, बहुत सारे कैंडिडेट जो उत्तर प्रदेश के हैं उनकी रिक्वेस्ट थी सर कि उत्तर प्रदेश की फाइनल कट ऑफ पे वीडियो बनाइए और 2015 में उत्तर प्रदेश की कितनी फाइनल मेरिट बढ़ी थी और उसमें कितनी वैकेंसीज बढ़ाई गई थी। जैसा कि आप सभी को ज्ञात है कि 2015 में जो थी बासठ हज़ार तीन सौ दो वैकेंसीज थी टोटल, और उन्होंने ना ही फिजिकल के टाइम वैकेंसीज बढ़ाई थी और ना ही मेडिकल के टाइम। उनको जो वैकेंसीज का नोटिस मिला था वो जब सिलेक्शन हुई थी उनकी फाइनल, उसी में आप जो है उनकी वैकेंसीज जो है वो बढ़ी हुई देख सकते हैं। मैं आपको पीडीएफ के थ्रू दिखाऊंगा कि पहले कितनी वैकेंसीज थी जब नोटिफिकेशन निकला था और लास्ट में जब मेरिट आई तो मेरिट कितनी वैकेंसीज पे आई। सब कुछ विद प्रूफ होगा, इसमें कोई भी गड़बड़ झाला नहीं होगा। तो वीडियो को शुरू से अंत तक जरूर देखें दोस्तों, वीडियो थोड़ा लंबा होने वाला है, तभी जाको आपको जो है वो ये पता चलेगा। बहुत सारे कैंडिडेट्स जो थे वो बोल रहे थे कि सर आवाज़ धीमी आती है, तो शायद इस वीडियो में मैंने थोड़ी अपडेट की है तो आपको प्रॉपर आवाज़ आएगी। जैसा कि आप थंबनेल में देख रहे हैं, उत्तर प्रदेश 2015 फाइनल मेरिट में कितनी वैकेंसीज बढ़ाई गई। 2018 में भी वैकेंसी बढ़ेंगी, 100% कन्फर्म है। फाइनल मेरिट में कितनों को ज्वाइनिंग मिली थी और कितनी वैकेंसीज खाली रह गई थी 2015 में, ठीक है। तो दोस्तों चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। और अभी आपसे मैं एक गुजारिश करना चाहता हूं कि जो नए कैंडिडेट इस चैनल पर बिजी करें Smart Fauji Bhai पर, उन सभी का स्वागत है। और दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब कर लें और अपने हर एक फ्रेंड को शेयर कीजिए वीडियो, ताकि उन सभी को जानकारी मिलती रहे। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। क्या है, सबसे पहले हम पीडीएफ देखते हैं इसका, ठीक है। पीडीएफ 2000 जो है 15 का दोस्तों, ये है 2015 का पीडीएफ, आपको यहाँ पर दिखाऊंगा मैं। ये आपके सामने खुला, पढ़ लीजिए आप इसमें। CONSTABL GD CAPF Assam Rifleman examination 2015 result for male candidate to be called for medical examination. जो मेडिकल एग्जामिनेशन के कॉल किए गए थे, कितने किए गए थे दोस्तों, उस हिसाब से। तो सिंपल सा मेन पर्पज से आता हूँ मैं उत्तर प्रदेश का, ठीक है। उत्तर प्रदेश की कितनी वैकेंसीज है ये आप देख सकते हो यहाँ पर ऊपर S C S T O B C U R candidate total vacancies, और ये आगे आप हाईलाइट कर देता हूँ मैं आपको यहाँ पर, ठीक है। ये तो फिर आपको नहीं तो वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी। ये टोटल अवेलेबल कैंडिडेट है जैसे अंडमान निकोबार के, ठीक है। ये टोटल कैंडिडेट अवेलेबल है, ये टोटल वैकेंसीज है, ठीक है। जैसे कि असम की बात करें हम, असम की पैंतीस सौ चौदह वैकेंसीज थी और जो टोटल कैंडिडेट अवेलेबल थे दोस्तों वो आठ हज़ार बयालीस। इस तरह से अब नीचे उत्तर प्रदेश का देखते हैं हम, उत्तर प्रदेश का क्या सिनेरियो है।
यहाँ पर नीचे आ जाते हैं हम दोस्तों, तो Uttar Pradesh की बात करते हैं हम। तो Uttar Pradesh में जो एसटी की वैकेंसी थी दोस्तों वो थी तैंतालीस, एससी की सॉरी ये पहला कोड एससी का होता है, फिर दूसरा दो नंबर का कोड होता है एसटी आठ, ये ये उत्तराखंड की होगी, सॉरी दोस्तों थोड़ा सा मिस्टेक हो गया, माफ़ कीजिएगा। Uttar Pradesh का बताते हैं हम आपको हाईलाइट करके, थोड़ा सा हाईलाइट कर रहे हैं Uttar Pradesh. Uttar Pradesh ये चौंतीस नंबर पे, ठीक है। Uttar Pradesh के एससी की है नौ सौ तिहत्तर, एसटी की है इकतालीस, और ये तीसरा कोड आता है ओबीसी का है बारह सौ चौरासी, और जनरल का है तेईस सौ सतहत्तर वैकेंसी। और टोटल कितनी वैकेंसी थी जो तो दोस्तों ये एडवर्टाइजमेंट के हिसाब से छियालीस सौ पचहत्तर। और जो लास्ट में ये है ना दोस्तों, ये वाला जो है ग्यारह हज़ार सात सौ तिरासी जो है कैंडिडेट अवेलेबल थे, ग्यारह हज़ार सात सौ तिरासी कैंडिडेट अवेलेबल थे छियालीस सौ पचहत्तर वैकेंसीज के लिए। अब यहाँ पर हम दूसरी पीडीएफ देखेंगे, उसमें बताएँगे जो उनकी सिलेक्टेड पीडीएफ थी दो हज़ार जबकि सत्रह में जिनका इनका रिजल्ट आया था, ठीक है। आप यहाँ पर, मैं यहाँ पर थोड़ा जूम कम करता हूँ इसका और आपको यहाँ पर दिखा रहा हूँ, ये देखो दोस्तों, ठीक है। Declaration of the result force allocation of constable in C P F N I A S F N rifleman G D Assam rifle exam 2015। कब आया था दोस्तों रिजल्ट, ये पता होना चाहिए आप सभी को। रिजल्ट आया था 2 फरवरी 2017 को, ठीक है। यहाँ पर डेट भी आपके सामने कंफर्म है, सब कुछ पढ़े लिखे आप सभी हो, ये देख सकते हो। प्रोविजनल सिलेक्टेड कैंडिडेट लिस्ट है जो कि सीआरपीएफ ने जारी की थी, ठीक है। अब नीचे मेन बात आते हैं, मेन मुद्दे पे आते हैं दोस्तों, मेन मुद्दे पे हम आते हैं। तो ये यहाँ पे जो इधर भी मैं आपको क्लियर कर देना चाहता हूँ कि इसमें क्या क्या बताया गया स्टार्टिंग से। ये देख लीजिए, ये आपका जो टाइप ऑफ वैकेंसीज जनरल की है, बॉर्डर की है, ये कैटेगरी कोड है और ये वैकेंसीज, ठीक है, जो टोटल वैकेंसीज थी ये है, और उसमें फील्ड कितनी हुई ये है, और ये जो है लोएस्ट और हाईएस्ट वो है, उनके मार्क्स वगैरह परसेंटेज वगैरह दी हुई है। इसको खैर छोड़िए आप। मेन देखिए ये अभी की जो अपडेटेड वैकेंसीज थी वो ये दिखा रखी है इसमें, और उसमें से जो फील्ड हुई वो ये है। तो अब देखते हैं यूपी का, यूपी का यहाँ पर नीचे आ जाइए आप, Uttar Pradesh का सबसे नीचे होगा इसमें Uttar Pradesh. Uttar Pradesh का दिखाता हूँ मैं आपको, स्क्रॉल डाउन हो रहा है नीचे, तो Uttar Pradesh का है आपका मेल कैंडिडेट का है दोस्तों, M N O P Q R S T U, ये उत्तराखंड आ गया, इसके बाद आ जाएगा यूपी पहले आएगा, ठीक है, उत्तराखंड से पहले। तो ये है Uttar Pradesh मेल, ठीक है दोस्तों, Uttar Pradesh मेल कैंडिडेट। तो जो फाइनल में जो वैकेंसीज अपडेट हुई थी दोस्तों वो ये हुई थी, ठीक है। यहाँ से ये जो आपकी है ये, ये वाली प्लस ये जो इसके साथ ही जो नीचे है ये वाली, एक, दो, तीन, चार, ठीक है, प्लस ये वाली वैकेंसी जो थी, ठीक है दोस्तों, ये ऐड हुई थी। अगर इन सभी को हम प्लस करते हैं और प्लस इसमें आपको मैं जो फील्ड वैकेंसीज थी वो बता देते हैं कितनी फिल हुई थी इसमें से। फील्ड वैकेंसीज ये हैं, ऐसे ही स्क्रॉल डाउन नेक्स्ट पेज पे है दोस्तों, तो इसमें थोड़ा ये हो जाएगा, लाइनिंग आ जाएगी, इसलिए मैं नहीं करूँ। अगर इनका कंपैरिजन निकालें तो मैंने पूरा निकाल रखा हुआ है कंपैरिजन, ये यहाँ पर अभी दिखाता हूँ मैं आपको। जो कंपैरिजन निकाला हुआ मैंने इसमें, वो ये निकला हुआ टोटल सारा कंपैरिजन दोस्तों इसका। तो यहाँ पर मैं आपको ये बता देना चाहता हूँ कि कंपैरिजन में क्या है, पूरा एक एक समझाऊंगा इसमें। ये दोस्तों, ये जो टोटल अभी अपडेटेड वैकेंसी जो थी वो बासठ सौ चौंतीस थी और जो टोटल भरी गई, जो फील्ड हुई वो छियालीस सौ पचहत्तर। तो टोटल कितनी वैकेंसीज बढ़ गई यहाँ पर, सीधा सीधा ये दिखा रहा है पंद्रह सौ उनसठ, पंद्रह सौ उनसठ वैकेंसी जो थी वो बढ़ी हुई हैं। जो बासठ सौ चौंतीस वैकेंसी जब टोटल मारोगे ना आप उसमें, मैं पीडीएफ लिंक जो शेयर कर दूंगा मैं आपको डिस्क्रिप्शन में, छियालीस सौ पचहत्तर इसमें से जो है वो फिल हुई थी, ठीक है दोस्तों, सॉरी फिल नहीं, छियालीस सौ पचहत्तर जो थी वो पहले की वैकेंसीज थी और जो अपडेटेड हुई थी वो बासठ सौ चौंतीस, उसमें डिफरेंस करोगे आप तो पंद्रह सौ उनसठ का डिफरेंस आएगा आपके सामने। तो ये मतलब इतनी वैकेंसी जो थी वो बढ़ी थी। इसके बाद नेक्स्ट बात करते हैं, अब जो बासठ सौ चौंतीस थी टोटल ये, तो इसमें इसका दस परसेंट जो था वो किसका था, एक्स सर्विसमैन का, एक्स सर्विसमैन का दस परसेंट कोटा था इसमें, ठीक है, दस परसेंट। तो दस परसेंट निकाल रहे हैं हम तो कितना हो गया ये, ये हो जाता है आपको दोस्तों छः सौ तेईस, छः सौ तेईस, छः सौ तेईस को हम माइनस करते हैं जो टोटल वैकेंसीज है हमारी बासठ सौ चौंतीस लास्ट की फाइनल मेरिट की, तो आपके पास कितना बच जाता है छप्पन सौ ग्यारह। ये नॉर्मल कैंडिडेट के लिए थी, ठीक है दोस्तों, इसमें से एक्स सर्विस मैन निकाल दिया हमने, जबकि पहले कितनी थी एडवर्टाइजमेंट के टाइम छियालीस सौ पचहत्तर थी, ठीक है, छियालीस सौ पचहत्तर वैकेंसी थी। अब कितनी होगी बढ़ के लास्ट मेरिट आई छप्पन सौ ग्यारह, कितनी होगी दोस्तों छप्पन सौ ग्यारह वैकेंसीज हो गई, ठीक है। अब छप्पन सौ ग्यारह में से कितने कैंडिडेट जो है वो फाइनल में उन्होंने सेलेक्ट किए, उसका डाटा ये है। आप काउंटिंग कर लेना एक एक उसमें पीडीएफ में, आपको सब कुछ पता चल जाएगा। उसमें थोड़ा बहुत डाटा का मिस्टेक हो सकता है इधर उधर, लेकिन मैंने पूरी केयरफुली से ये किया है एनालिसिस, तो उसका ये डाटा बन के आया है उनचास सौ तेरह वैकेंसी जो है आपकी फिल हुई, उनचास सौ तेरह, जो कि छप्पन सौ ग्यारह में से उनचास सौ तेरह वैकेंसी जो है लास्ट में फिल हुई, उसमें फिल डाटा में यही बता रहा है। तो इसमें से हम ये माइनस करते हैं इन दोनों को आपस में, तो तकरीबन छः सौ अट्ठानवे वैकेंसी जो हैं वो आपकी अनफिल्ड रही हैं, छः सौ अट्ठानवे वैकेंसी जो है आपकी अनफिल्ड रही हैं। तो ये जो है आपकी छः सौ अट्ठानवे वैकेंसी जो है अनफिल्ड रह गई हैं। इस दौरान भी हमने ये है 623 जो है ये निकाल दी थी, एक्स सर्विस मैन की 10 परसेंट जो वैकेंसी थी ये निकाल दी। उसके अलावा भी 623 वैकेंसी फिल नहीं हुई, इसका क्या हुआ कोई पता अता पता ही नहीं है, क्योंकि एक्चुअल जो वैकेंसीज हो लास्ट में ये थी। आप इसमें हंड्रेड परसेंट देख सकते हो, इसमें कोई भी गड़बड़ नहीं है। पीडीएफ आप उसको कंपैरिजन कीजिए, आपको पता चल जाएगा दोस्तों। तो उत्तर प्रदेश के लिए ये बता रहा हूँ मैं कि इस बार जो है वो बहुत कुछ चीज़ें जो है वो चेंज होंगी, बहुत कुछ चीज़ें जो बहुत कुछ चीज़ें हमेशा इस बार इसलिए चेंज होंगी, क्योंकि इस बार जो है वो एक्स सर्विस मैन का जो कोटा है आपका वो आपसे ही फिल किया जाएगा। नहीं तो पहले जो होता था टोटल वैकेंसी जो होती थी उसका दस परसेंट निकाल लिया जाता था, दस परसेंट जो होता था वो निकाल लेते थे। जैसे छः हज़ार का दस परसेंट निकाल के मतलब छः सौ वैकेंसी ऑलरेडी निकाल दी जाती थी, आपको बचती थी चौवन सौ। इस बार ऐसा नहीं होगा, अगर कैंडिडेट अवेलेबल अवेलेबल नहीं हुए ना एक्स सर्विस मैन के, तो आपसे ही वो वैकेंसी जो है वो फिल कर दी जाएंगी। नॉर्मल कैंडिडेट्स को वैकेंसी जो है वो फिल कर दी जाएंगी। तो दोस्तों आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही था। I think कि आप सभी समझ गए होंगे कि इसका क्या सिनेरियो था। आपको जो है पीडीएफ लिंक मैं दे दूंगा, ये बिल्कुल ही हंड्रेड एंड वन परसेंट जो है वो परफेक्ट डाटा मैंने आपको दिया है, आप चेक कर सकते हैं। आप इसको नीचे जो है इसको मतलब इस चीज़ को ना देखें, ये वाली जो है नीचे, ये पिछला थंबनेल था तो मैंने इसको मतलब ऐसे ही कर दिया है। ये हिमाचल का डाटा था दरअसल, और जो अंदर आपको दिखाया वो मैंने वो उत्तर प्रदेश का ही है, ठीक है। तो ये मैं हटाना भूल गया थंबनेल से, इस चीज़ को कट कर दीजिए आप, ये वाला जो है लास्ट वाला। तो दोस्तों ये था आपको आज उत्तर प्रदेश का। ऐसे ही मैं अब नेक्स्ट वीडियो डालूंगा उड़ीसा की, फिर राजस्थान की, डेली एक एक वीडियो आपको पूरी फुल एनालिसिस के साथ दिखाऊंगा। तो और दोस्तों हाँ, जो रणबीर सर जी हैं ट्विटर पर आपको लगातार अपील कर रहे हैं कि 21 अक्टूबर को आइए, उनके साथ जो है ट्विटर पर कैंपेन चलाइए दोस्तों, और जितना भी हो सकता है उनका साथ दीजिए, ताकि जितने भी मेडिकल फिट है ना, जितने भी मेडिकल फिट हो जाएंगे उन सभी को ज्वाइनिंग मिल सके। और जिनके मार्क्स ज़्यादा हैं वो भी साथ में आइए यारो, नहीं तो अगर क्या है इनका क्या है, वैकेंसीज कम कर दी तो पिछली बार देखा था हरियाणा में गर्ल्स की जितनी वैकेंसी उससे 20 या 25 वैकेंसी जो थी वो कम कर दी थी। क्या हुआ? आप सोचते हो ना कि नहीं हमें क्या, हमारी मेरिट तो बन जाएगी यार, वैकेंसीज कम कर दी बीस हज़ार, फिर फिर क्या होगा? जिनके बहुत ही हाई हैं उन्हीं का नंबर आएगा ना, आप भी छूट जाओगे पाँच छः नंबर वाले भी, ठीक है। तो ज़्यादा हवा में उड़ने की बात मत करो, अपने भाइयों का साथ दो जिनके कम मार्क्स हैं उनका साथ दो, ताकि सभी को ज्वाइनिंग मिल सके। हमारा जो है मेन मुद्दा जो है वो है all medical fit candidate joining. All medical fit candidate जो जो है वो सभी ज्वाइन होने चाहिए इस बार। तो दोस्तों आइए मिलकर 21 अक्टूबर को सुबह 11 बजे ट्विटर पर हम एक अभियान चलाते हैं जो कि पूरा दिन ऑल इंडिया में ट्रेंडिंग पे रहना चाहिए। पचासी हज़ार युवा अपनी जो है शक्ति का प्रदर्शन करेंगे उसमें, जिसे बोलते हैं डिजिटल डिजिटल वेपन है हमारा ट्विटर, उसका हम प्रयोग करेंगे। और रणबीर सर का साथ दो यार, रणबीर सर हमारे लिए कर रहे हैं सब कुछ, कितनी बार बताता हूँ मैं, वो तो कोई इलेक्शन थोड़ी ना लड़ना उन्होंने यार, वो वेलफेयर कर रहे हैं, मतलब सामाजिक कल्याण कर रहे हैं हमारा। उनका ये तो है नहीं कि उनको कुछ मिल जाएगा, उनका परिवार ये मतलब अपना अच्छा बढ़िया चल रहा है उनका। तो यार सपोर्ट करो। और हाँ, लास्ट में फिर बोलता हूँ मैं आपको कि चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दियो यार, अगर वीडियो में दी गई जानकारी अच्छी लगी। और हाँ, आपके जितने भी सवाल हैं वो कमेंट सेक्शन में आप पूछ सकते हैं मेरे से, आपके हर एक कमेंट का रिप्लाई दिया जाएगा। आप देख सकते हो हर एक कमेंट का रिप्लाई मिलता है। तो चलिए नेक्स्ट वीडियो, वीडियो बनाते हैं आपके लिए उड़ीसा के लिए। उड़ीसा के कैंडिडेट ने हमें रिक्वेस्ट किया था, नेक्स्ट वीडियो आएगी उड़ीसा के लिए। तो दोस्तों ये दो पीडीएफ हैं आपके सामने, एक ये, ये देखो, और दूसरी ये। इससे मैं कंपैरिजन करके उड़ीसा की वीडियो बनाऊंगा, उड़ीसा के लिए भी वीडियो आ जाएगी। उसके बाद नेक्स्ट किसकी वीडियो चाहिए आप सभी ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट में मेरे से पूछना, उसी अकॉर्डिंग मैं आपको वीडियो बना के देता रहूँगा। तो दोस्तों अगर जानकारी अच्छी लगी हो तो देख क्यों रहे हो यार, घुमा दो घंटी पे हाथ और कर दो सब्सक्राइब, कर ही दो फिर। जय हिंद, जय भारत।